अस्सलाम वालेकुम। प्रीवियस वीडियो में हमने डिस्कस किया चिकन पॉक्स के बारे में। चिकन पॉक्स की मैंने आपको पिक्चर नहीं दिखाई थी, मैंने आपको कहा था ओएसपी पे आती है। अच्छा देखें, ओएसपी में इस तरह की पिक्चर होगी। ये देखें, ये आपको वेजिकुलर रैश यहाँ पे नज़र आ रहा होगा थोड़ा सा ना, ठीक है। अच्छा, और इसकी डिस्ट्रीब्यूशन का भी हमने कह दिया कि पहले ट्रंक पे होगा, फिर ये लिम्स की तरफ चला जाएगा, ठीक है। एक्सिला को भी अफेक्ट कर सकता है, लेकिन पाम्स और सोल्स को अफेक्ट नहीं करता, रिमेंबर it, ठीक है। इसके अलावा ये भी आपके पास चिकन पॉक्स है। आप इसमें देखिए अलग अलग आपको ये ये बने हुए नज़र आ रहे होंगे, ठीक है, सेपरेट सेपरेट, इनकी आपस में कोई वो इस तरह एक डिफ्यूज़ सा रैश, डिफ्यूज़ सा पैटर्न नहीं होगा। जबकि ये वाला बच्चा जो है ये मीज़ल्स का है, याद रखना है। ये भी आपकी ओएसपी की पिक्चर है, ये मीज़ल्स वाला बच्चा, इसके अंदर भी रैशेज़ हैं, लेकिन आप देखें कि ये सारे रैशेज़ आपस में डिफ्यूज़ हैं, एक दूसरे से मिले हुए हैं, ठीक है, एज़ कंपेयर टू ये वाले। मोस्टली बच्चों को डायग्नोस करने में मुश्किल हो रही होती है कि कौन सा चिकन पॉक्स है, कौन सा मीज़ल्स है। तो मैंने तो यही तरीका रखा होता है कि जहाँ पे वो सेपरेट सेपरेट से आपको नज़र आ रहे हैं ये चिकन पॉक्स है, और जहाँ पे वो एक डिफ्यूज़ पैटर्न है वो आपके पास मीज़ल्स है, ठीक है। अच्छा, अब हम कंटिन्यू करते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक को, बल्कि उससे पहले macules और papules की भी पिक्चर दिखा दूँ। अच्छा, यहाँ पे अगर आप देखें तो मैक्यूल जो होता है ना, ये हमारे पास फ्लैट होता है, ठीक है, और जो papules होता है वो एलिवेटेड है। मैक्यूल क्या है, फ्लैट है, याद रखना है इसको, एफएम से याद रख लें, ठीक है, या एमएफ से याद रख लें, एफएम रेडियो से, कि फ्लैट होगा जो मैक्यूल होगा आपका, लेकिन जो papules होगा वो आपका क्या होगा, एलिवेटेड होगा। होते दोनों ही लेस देन वन सेंटीमीटर है, ठीक है। वेजिकल का मैंने आपको बता दिया था चिकन पॉक्स वाली वीडियो में कि ये एलिवेटेड होता है और इसके अंदर क्लियर एक फ्लूइड प्रेजेंट होता है, ठीक है। अच्छा, क्लियर फ्लूइड होता है, लेकिन जो बुले होते हैं उसके अंदर आपके पास सीरस और या सीरोपुरुलेंट फ्लूइड होगा, ठीक है, याद रखना है इस चीज़ को। ये आपके पास जो है वो क्रस्ट है, जो हमने चिकन पॉक्स में पढ़ा था कि macules भी होते हैं, papules भी होते हैं, vesicles भी होते हैं और आपके पास crusts भी होते हैं। क्रस्ट वो चीज़ होती है जो कि अगर आपके पास कोई लीजन बनी हुई थी, चाहे वो ब्लड फिल्ड थी चाहे वो फ्लूइड फिल्ड थी, उसके ख़त्म होने के बाद ना कुछ इस तरह का आपने एक्सपीरियंस किया होगा, लाजमी आपकी बॉडी पर बन जाता है स्ट्रक्चर, इसको हम लोग क्रस्ट कह रहे होते हैं। ये आपके पास एक और पिक्चर है, इस पर आप देख लें, मैक्यूल क्या था, बिल्कुल फ्लैट लीजन होती है ये आप देखें, और papules क्या होती है, ये एलिवेटेड लीजन होती है। होते दोनों ही लेस देन वन सेंटीमीटर होते हैं। बस इतना इतना आपके लिए नॉलेज काफ़ी है। अच्छा जी, तो इस वीडियो का मेन टॉपिक जो है उस पे आते हैं, वो है हमारे पास डेंगू, ठीक है। डेंगू जो होता है ना, ये भी एक वायरल इन्फेक्शन होता है, ठीक है। वायरल इन्फेक्शन होता है, कौन से वायरस की वजह से हो रहा था, ये फ्लेवी वायरस की वजह से हो रहा होता है, ठीक है। वायरस कौन सा याद रखना है नाम, क्योंकि इसकी ट्राइड आपके पास पेपर में आई हुई है। जो चिकन पॉक्स वाली थी वो मैंने आपको खुद कहा था कि आपने नोट करना है, आ सकता है, लेकिन डेंगू की आई हुई है आपके पेपर्स में, ठीक है। तो इसमें एजेंट क्या है, फ्लेवी वायरस है। उसके बाद होस्ट आपके पास क्या आ जाएगा, होस्ट इसमें मॉस्किटो भी होता है और मैन भी होता है, ठीक है, दोनों ही होते हैं। और इन्वायरमेंट कैसा होता है आपको पता है कि क्या आप, क्योंकि डेंगू कुछ साल पहले ही काफ़ी ये वायरल हुआ था, तो आपको पता है कि क्या आपको तजावीज़ दी जाती थी, ठीक है, सब लोग ही ये पढ़ रहे होते हैं या देख रहे होते हैं, तो क्या क्या उन्होंने वहाँ पर आपको कहा था कि आपने कोई भी आपके घर में बर्तन है उसमें पानी ठहरा हुआ ना रहने दें, ठीक है, खड़ा हुआ पानी किसी भी जगह पर नहीं होना चाहिए, चाहे वो साफ़ है चाहे वो गंदा पानी है, जैसा भी है, वो स्टेगनेंट वाटर नहीं होना चाहिए। तो इन्वायरमेंट में स्टेगनेंट वाटर आ जाता है, ठीक है। अब बाकी हम आगे देखते हैं। अच्छा, कहता है ये हमारे पास वायरल इन्फेक्शन है ह्यूमन के अंदर, ठीक है, arthropod borne, arthropod borne, arthropod में यहाँ पर मॉस्किटो की बात हो रही है, ठीक है। आर्थ्रोपोड बोर्न वायरल इन्फेक्शन सबसे ज़्यादा ही कॉमन है, ठीक है। फ्लेवी वायरस की वजह से होता है, हमने बात कर ली। अब इसकी ना चार डिफरेंट एंटीजेनिक वैरायटीज़ होती हैं, आपका एम सी क्यूज़ है, हमें नहीं पता होता एम सी क्यूज़ में कितनी एंटीजेनिक वैरायटीज़ हैं, ठीक है। डेंगू की चार एंटीजेनिक वैरायटीज़ होती हैं और ये सारी ट्रांसमिट कैसे हो रही होती हैं, एडीज़ एजिप्टाई की वजह से। ये मॉस्किटो का नाम है, ये मॉस्किटो दिन के टाइम पर काटता है और ये फीमेल मॉस्किटो होती है, ठीक है। एडीज़ एजिप्टाई मॉस्किटो है, एडीज़ एजिप्टाई आपका जो है ना वो हमारे पास क्या करता है, उस फ्लेवी वायरस को उठा के लेकर जा रहा होता है, इसलिए हमने इसको आर्थ्रोपोड बोर्न का, आर्थ्रोपोड का मतलब आप नेक्स्ट पढ़ लेंगे। अच्छा, इसके अलावा हमारे पास क्या होता है कि मॉस्किटोज़ जो होते हैं ना, वो अगर उसने किसी इन्फेक्टेड इंडिविजुअल को फीड कर लिया है, ठीक है, कोई पर्सन था जिसको डेंगू था, अब कोई एक नॉर्मल मॉस्किटो था, उसने उस पर्सन को बाइट कर लिया, उसके अंदर भी फ्लेवी वायरस आ गया, लेकिन वो मॉस्किटो को दो हफ्ते लगेंगे इन्फेक्टिव होने के लिए, उससे पहले वो इन्फेक्टिव नहीं होगा, ठीक है। इम्यूनिटी जो है इसमें पार्शियल होती है। चिकन पॉक्स में हमने बात की थी कि लाइफ लॉन्ग होती है, एक दफ़ा हो गया तो दोबारा नहीं होगा। डेंगू का ऐसा सीन नहीं है कि एक पर्सन को ज़िंदगी में एक बार ही डेंगू होगा, नहीं, यहाँ पर इम्यूनिटी पार्शियल है, ठीक है। Incubation period three to ten days है। अभी नाम याद रखें, डेफिनेशन को बाद में डिस्कस करेंगे। क्लिनिकल फीचर्स पे अगर हम आ जाए तो आपने, मैंने कहा था वर्ड टू वर्ड याद नहीं रखना होता और ना ही याद रहता है, बस याद रख लें classical dengue fever है, क्योंकि आपने पैथो में भी पढ़ा और एक dengue hemorrhagic fever होता है। जो क्लासिक dengue fever है ना, ठीक है, क्लासिक में जैसे क्लासिक एक फीवर होता है कि फीवर हो गया पर्सन को, मलेरिया, सर में दर्द हो रहा है, ठीक है, यहाँ पर फेशियल फ्लशिंग भी होती है, फेशियल फ्लशिंग को आपने याद रखना है। आंखों के पीछे पेन, आंखों के पीछे दर्द होती है, रेट्रोबल्बर पेन होती है उसको, ठीक है, और रैशेज़ भी बनते हैं यहाँ पे। अच्छा, इस यहाँ पर आपने रैशेज़ का पैटर्न देखना है कि यहाँ पर रैशेज़ जो होते हैं ना वो पहले लिम्स पर बन रहे होते हैं और फिर वो ट्रंक पर चले जाते हैं, ठीक है, opposite to that of the chicken pox. यही आपके डायग्नोस्टिक पॉइंट्स होते हैं, इनको आपने याद रखना होता है, ठीक है। बाकी फीवर सबसाइड कर जाता है और चार तीन से चार दिन बाद सबसाइड कर जाता है, ठीक है, और नॉर्मल भी हो जाता है कुछ दिन बाद, और फिर दोबारा फीवर हो जाता है उस पेशेंट को, ठीक है। तो इसको बायफेजिक और सैडल पैटर्न कहते हैं हम लोग, ठीक है। इसके अलावा हमारे पास यहाँ पर आ जाता है कि फटीग्ड होगा पेशेंट, ठीक है। और dengue hemorrhagic fever पे नेक्स्ट आ जाए, बस मोटे मोटे इसके पॉइंट्स याद रख लें, ये वर्ड टू वर्ड पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। dengue hemorrhagic fever में हमारे पास क्या आता है कि यहाँ पर ये डिजीज़ चिल्ड्रन की है, हेमरेजिक नाम से ही जाहिर है कि यहाँ पर हेमरेज होगा, ठीक है। कैपिलरी रीफिलिंग डिलेड होगी यहाँ पर, ठीक है, कैपिलरी की रीफिलिंग डिलेड होगी, ये आपने आपका डायग्नोस्टिक पॉइंट है इस केस में, ठीक है। यहाँ पर शॉक में भी पेशेंट जा रहा हो, जा सकता है, हेमरेज स्किन में भी होगा, यानी वो पटीकिया वगैरह भी बन सकते हैं, ईयर में भी हो सकता है, एपिस्टैक्सिस जो नाक से खून का आना आपको पता होगा, हेमाटेमेसिस, वॉमिटिंग में ब्लड का आना, मेलेना स्टूल में ब्लड का आना, ठीक है, इसको हम फिर डेंगू शॉक सिंड्रोम कहते हैं, क्योंकि इतनी ब्लीडिंग हो रही है तो पेशेंट जाहिर सी बात है उसका कार्डियक आउटपुट वगैरह कम हो जाएगा और पेशेंट शॉक में चला जाएगा। अच्छा, इसका डायग्नोसिस वैसे क्लिनिकल ही होता है कि अगर हेमरेजिक मैनिफेस्टेशंस आ रही है ना, पॉजिटिव टॉर्निक्विट टेस्ट होता है। पॉजिटिव टॉर्निक्विट टेस्ट कैसे करते हैं इसको बस आप छोड़ें, लेकिन पॉजिटिव टॉर्निक्विट टेस्ट का इंटरप्रिटेशन मैं आपको दिखा देती हूँ। हाँ, ये है जी आपके पास इंटरप्रिटेशन। टॉर्निक्विट टेस्ट हम पॉजिटिव तब कहते हैं कि अगर पेशेंट की फोर आर्म के ऊपर ना ट्वेंटी या ट्वेंटी से ज़्यादा पटीकिया बन चुक बन जाएं पर स्क्वायर इंच जगह पर, ठीक है, जो आपके फोर आर्म की पर इंच पर स्क्वायर इंच एरिया है ना, जिसको six point two five centimetre area भी आप कह सकते हैं, उसके ऊपर ट्वेंटी या उससे ज़्यादा पटीकिया आपको नज़र आ जाए तो it means कि ये dengue fever है इस पेशेंट को। ये positive tourniquet test. Perform perform कैसे करना है इस टेस्ट को, ये आप नाम याद रखें तो it's okay. बाकी लीवर की एनलार्जमेंट हो रही होती है यहाँ पर। लैब टेस्ट में आप एलाइसा करा सकते हो, एंटीबॉडी टाइटर रेज कर जाएगा ना पेशेंट का, आपकी बॉडी में फॉरेन एजेंट आ गया तो एंटीबॉडी टाइटर यहाँ पर रेज कर जाएगा, ठीक है। डेंगू वायरस की आइसोलेशन भी आप कर सकते हो, ठीक है, कैसे कर सकते हो कि सीरम ले लो उस पेशेंट का, ठीक है, कल्चर कर लो, उसमें अगर आपको वायरस मिल जाए तो ठीक है, पेशेंट को है। यहाँ पर हीमो कंसनट्रेशन हो जाती है, यहाँ पर हिमेटोक्रिट पेशेंट का इंक्रीज़ कर जाता है, ठीक है, हिमेटोक्रिट इंक्रीज़ कर जाता है, थ्रोम्बोसाइटोपिनिया हो जाता है पेशेंट को। थ्रोम्बोसाइटोपिनिया या प्लेटलेट की एक्टिवेशन ये हॉलमार्क फीचर होता है dengue fever का। बाकी आपने इसमें प्रिवेंशन कैसे करनी होती है वो आपके पास यहाँ पर इन्होंने नीचे शेयर किया हुआ है। बल्कि आपको पता है कि मॉस्किटो की वजह से हो रहा है तो आपने क्या करना है कि रिपेलेंट्स को यूज़ करना है, टॉपिकल रिपेलेंट्स को या नेट्स को यूज़ करना है सोते हुए, या फिर कोई मॉस्किटो रिपेलेंट स्प्रेज यूज़ करनी है। और जहाँ जहाँ मॉस्किटो जन्म ले रहा है उसकी जो ब्रीडिंग साइट्स हैं उनको आपने ख़त्म कर देना है कि फ्लावर पॉट्स को ड्राई रखना है, ठीक है, बॉडी और आर्म्स को कवर रखना है, सनराइज़ और सनसेट दोनों के टाइम पर रिपेलेंट लोशन अप्लाई करो अपनी बॉडी के ऊपर, ठीक है। इसके अलावा कवर करके रखो जो वाटर कंटेनर्स हैं उनको, ठीक है। इसके अलावा कहता है कोई अभी तक इतनी कोई इफ़ेक्टिव वैक्सीन इसके लिए नहीं आई, ठीक है।
अच्छा, उसके बाद इंटीग्रेटेड वेक्टर कंट्रोल जो ऊपर पिक्चर आपको दिखाई हुई है आईवीसी, उसका मतलब है दो या दो से ज़्यादा वेक्टर कंट्रोल मेथड्स को मिलाया जाता है, ठीक है। अब आप देखें कि अगर हम सिर्फ और सिर्फ पर्सनल प्रोटेक्शन करें, ठीक है, इससे भी इतना अच्छा इफ़ेक्ट नहीं आएगा एज़ कंपेयर टू कि अगर हम पर्सनल प्रोटेक्शन भी करें और साथ हम लोग सोर्स ऑफ इन्फेक्शन को भी कम कर दें, ठीक है। ये नहीं है कि खुद जैकेटें वैकेटें पहन पहन के घूमते रहो और चाहे आपने स्टेगनेंट वाटर ऐसे ही पड़ा हुआ है आपका, अगर आप दो चीज़ों को कंबाइन करोगे इसको इंटीग्रेटेड वेक्टर कंट्रोल कहते हैं और ये बड़ी इफ़ेक्टिव है। इस एक तो इससे ये होगा कि आपका एक ही सोर्स, एक ही चीज़ ख़त्म नहीं होगी। अगर आप सारे मिल के, दुनिया जहान के लोग मिल के सिर्फ़ और सिर्फ सोर्स ऑफ इन्फेक्शन को ही कम करना शुरू कर दें, ठीक है, या स्प्रेज़ को यूज़ करना शुरू कर दें, तो वो इकोनॉमिकली भी हमारे ऊपर बर्डन होगा और वो वाला चीज़ जो आप मैक्सिमम यूज़ कर रहे हो, वो वाली इंटरवेंशन जो यूज़ कर रहे हो उसके ख़त्म होने के भी चांसेस हैं। तो कंबाइंड जो आपका इंटीग्रेटेड वेक्टर कंट्रोल है उसमें आप दो या दो से ज़्यादा वेक्टर कंट्रोल मेथड्स को मिलाकर यूज़ करते हो एज़ कंपेयर टू कि एक ही मेथड को आप एक्सेसिवली यूज़ करते जाओ, ठीक है। इस तरह technical, financial, environmental, operational problems नहीं आती। ट्रीटमेंट इसका ये है कि सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट ही करना है, जो जो सिम्टम्स हैं ना उनको बस एलिवेट करते जाओ, कम करते जाओ। फीवर है तो एंटीबायोटिक्स दे दो, बॉडी स्पंजिंग कर सकते हो ताकि बॉडी टेम्परेचर कम हो। इसके अलावा एस्पिरिन को अवॉइड करना है because it is antiviral. मैं इसको प्रीवियस वीडियो में चिकन पॉक्स वाले में एक्सप्लेन कर चुकी हूँ कि वरना क्या होगा अगर आप एस्पिरिन को यूज़ करो, रेज सिंड्रोम हो जाएगा। शॉक के केस में पेशेंट शॉक में चला गया तो आपको पता है कि उसको आपने जो है वो इलेक्ट्रोलाइट्स वगैरह देने, एसिड बेस इम्बैलेंस को आपने उसके ठीक करना है, ठीक है। आप क्या कर सकते हो, नॉर्मल सलाइन के अंदर ना फाइव परसेंट डेक्सट्रोज डाल कर उस पेशेंट को दे सकते हो, ठीक है। और अगर पेशेंट को परसिस्टेंट शॉक है, उसको वॉल्यूम रिप्लेसमेंट से भी काम नहीं बन रहा, तो फिर आप उसको ब्लड ट्रांसफ्यूज़ कर देते हो। अच्छा, इसका सिनेरियो नीचे लिखा हुआ है, मैं वैसे जल्दी जल्दी पढ़ देती हूँ। इसमें देखिए हाई ग्रेड फीवर है, ठीक है, यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट है, हेडेक है उसको, पहली बात, बॉडी एक भी है उसको, मैक्यूलोपेपुलर रैश भी है, हेमेटोक्रिट बढ़ा हुआ है, most diagnostic point, thrombocytopenia again and hallmark, तो इसे आपने देख लेना है। इसके अलावा नेक्स्ट हमारे पास नेक्स्ट सिनेरियो में क्या है, इंटेंस हेडेक है, मसल और जॉइंट पेन है, रेट्रो ऑर्बिटल पेन है, ठीक है। इसके अलावा ब्लीडिंग फ्रॉम गम्स है, मैक्यूलोपेपुलर रैश भी है, इसका प्लेटिलेट काउंट जो है वो हमारे पास क्या है, कम है। यहाँ पर नॉर्मल क्या होता है, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड से फोर लाख, हेमेटोक्रिट बढ़ा हुआ, तो ये सारे डायग्नोस्टिक हैं इसके लिए। आई होप सो ये क्लियर होगा। Thank you very much.